नमस्कार दोस्तों, TV Health में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज की इस खास वीडियो में हम बात करने वाले हैं Hemoglobin बढ़ाने के कुदरती तरीकों के बारे में। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि Hemoglobin आखिर होता क्या है। दोस्तों, एनआईएच के मुताबिक Hemoglobin आयरन से भरपूर प्रोटीन है जो लाल रक्त कोशिका यानी कि रेड ब्लड सेल्स में पाया जाता है। ये पूरे शरीर के टिश्यूज और सेल्स तक ऑक्सीजन पहुंचाने का काम करता है। ये सेल्स से कार्बन डाइऑक्साइड लेकर फेफड़ों तक पहुंचाता है, जो सांस के साथ बाहर निकल जाती है। और हमारे शरीर को स्वस्थ रखने में Hemoglobin काफ़ी अहम भूमिका निभाता है। तो दोस्तों, ये तो हो गई Hemoglobin की बात। आगे बढ़ते और जानते हैं कि हमें कैसे पता चलेगा कि हमारा Hemoglobin लेवल कम हो रहा है। एनीमिया के लक्षण तब दिखने लगते हैं जब Hemoglobin का स्तर 8 ग्राम से नीचे चला जाता है। एनीमिक रोगी कमजोरी, लो ब्लड प्रेशर, एकाग्रता की कमी और कम एनर्जी लेवल से पीड़ित होता है। साथ ही साथ जिन लोगों को Hemoglobin की कमी है उनमें आपको देखने को मिलेगा कि वो काफ़ी ज़्यादा और बहुत ही जल्द थक जाते हैं। उन्हें हमेशा चक्कर आते हैं। लैक ऑफ ब्लड क्लॉटिंग यानी कि अगर उनको चोट लग जाए तो वो चोट जल्दी ठीक नहीं हो पाता है। साथ ही साथ उनकी हड्डियाँ कमज़ोर होती हैं, जीभ पर छाले भी पड़ जाते हैं और उन्हें कॉन्सेंट्रेट करने में काफ़ी मुश्किल होती है। दोस्तों, Hemoglobin का उत्पादन शरीर के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। Hemoglobin के ऑप्टिमम स्तर को बनाए रखने के लिए उचित आहार लेना काफ़ी ज़रूरी है। Hemoglobin के ऑप्टिमम स्तर को बनाए रखने के लिए आपको अपने खान-पान में कुछ बदलाव लाने होंगे जिनसे कि Hemoglobin के उत्पादन में आपके शरीर को मदद मिलेगी। तो दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और जान लेते हैं कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में जिनको अगर आप अपनी ज़िंदगी में शामिल करते हैं तो आपका Hemoglobin लेवल अपने आप ही बढ़ जाएगा। तो सबसे पहली बात यह है जिसका आपको ध्यान रखना है कि आपको अपने खान-पान में ऐसी चीज़ों का सेवन करना है जो आयरन युक्त हो, यानी कि आयरन से भरपूर हो। दोस्तों, नेशनल एनीमिया एक्शन काउंसिल के अनुसार आयरन की कमी एनीमिया और कम Hemoglobin के स्तर का एक सामान्य कारण है। आपको अपने आहार में यानी कि अपने खान-पान में चिकन लिवर और साबुत अंडे के अलावा हरी पत्तेदार सब्जियां जैसे कि पालक, चुकंदर को शामिल करना होगा। सेब, अनार, तरबूज, कद्दू के बीज, खजूर, बादाम, किशमिश सहित फलों और सूखे मेवों को भी खाना चाहिए। इन्हें खाने से आपके शरीर में आयरन की जो मात्रा है वो भरपूर रहेगी। नंबर दो, आपको अपने डाइट में विटामिन सी को शामिल करना होगा। इसको करने से शरीर में आयरन की कमी नहीं होगी क्योंकि शरीर आपकी डाइट से आयरन ठीक से ले पाएगा। संतरे, नींबू, स्ट्रॉबेरी से लेकर पपीता, शिमला मिर्च, ब्रोकली, ग्रेपफ्रूट और टमाटर तक विटामिन सी से भरपूर होते हैं। आपको ध्यान रखना है कि आप अपने खान-पान में इन चीज़ों को ज़रूर शामिल करें। नंबर तीन है फॉलिक एसिड का सेवन बढ़ाएं। दोस्तों, फॉलिक एसिड एक बी कॉम्प्लेक्स विटामिन है जो लाल रक्त कोशिका यानी कि रेड ब्लड सेल्स को बनाने के लिए आवश्यक है।
हरी पत्तेदार सब्जियां, अंकुरित अनाज, मूंगफली, केला और ब्रोकली फॉलिक एसिड के अच्छे स्रोत हैं। इसके अलावा शरीर में रेड ब्लड सेल्स की संख्या बढ़ाने के लिए चुकंदर खाना भी काफ़ी अच्छा विकल्प है। अब बात करते हैं अपने आखिरी उपाय के बारे में, जिन्हें खाने से आपका हीमोग्लोबिन लेवल अपने आप ही बढ़ जाएगा बिना किसी दवाई या किसी डॉक्टर की सहायता के। तो दोस्तों, आपने ये कहावत तो सुनी ही होगी कि one apple a day keeps the doctor away. आपको रोज़ाना एक सेब खाना चाहिए क्योंकि ये रक्त में हीमोग्लोबिन को बनाए रखने और बढ़ाने में मदद करते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में दी गई जानकारी को ज़रूरतमंद लोगों के साथ ज़रूर शेयर करें और वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।